Hello and welcome back to the NOOBERS community. तो आज हम फिर से वापस आ चुके हैं एक और नई फ्री गेम लेके, और इस बार जो हम गेम लेके आए हैं Football Manager 2023। इस गेम का जो लास्ट पार्ट आया था Football Manager 2022, उसको कैसे क्लेम करना हमने वो भी बताया था इससे पिछले वाले video, in the sense not पिछले वाले वीडियो में, अराउंड पाँच छः महीने पहले का एक वीडियो होगा, उसमें वो गेम कैसे क्लेम करना था हमने बताया था। बट अब उसका टाइम पीरियड ख़त्म हो चुका है, अब आप उसको फ्री में तो क्लेम नहीं कर सकते। अगर आप लोगों ने वो गेम क्लेम नहीं किया है तो आप ये गेम ज़रूर से क्लेम कर लेना, क्योंकि इट्स मच मोर बेटर। और आप बोल सकते हो कि फीफा का एक अल्टरनेट गेम जैसा है, बहुत ही अच्छे ग्राफिक्स हैं। और इस वीडियो को लंबा ना करते हुए, क्योंकि आपको ही पता है लंबे वीडियोस पे कोई इंटरेक्शन ज़्यादा आता नहीं है, तो डायरेक्टली मैं आपको बता देता हूँ कि क्लेम कैसे करना। बहुत ही ईजी प्रोसेस है, कुछ खास नहीं है। एक्चुअली ये चल तो रहा था अराउंड तीस दिन का पीरियड था, बट मैं क्लेम करने के बाद मैं खुद भूल गया था कि ये इसके ऊपर वीडियो बनाना है, मेरे को अब फिर से याद आया। इसलिए अब अराउंड टेन डेज बाकी है, आप लोग ये गेम ज़रूर से फटाफट क्लेम कर लेना। तो कुछ नहीं करना आपको। और गेम क्लेम करने से पहले मैं एक और चीज़ बोलना चाहूँगा कि ऐसे और वीडियोस के लिए कुछ नहीं करना, हमारे चैनल को subscribe कर देना, और साथ ही साथ आप हम, आप हमारे DISCORD सर्वर को भी ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पे ऐसे और फ्री गेम के अपडेट्स रेगुलरली आपको मिलते रहेंगे। तो सिंपली फटाफट इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं, और आपको बस अपने किसी भी ब्राउज़र पर जाना है, वहाँ पर सर्च करना है gaming dot Amazon dot com. Gaming dot Amazon dot com पर जाके आपको आपके आपके पास एक प्राइम अकाउंट होना चाहिए। अगर आपके पास कोई प्राइम अकाउंट नहीं है तो आप अल्टरनेट अकाउंट्स बना के ट्राई करते रहिए, आपको एक ना एक अकाउंट में free prime for thirty days मिल ही जाएगा। तो बस वो कर, इतना सा आपको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा। और इसमें हाँ, जब free prime for thirty days आप लेंगे उसमें आपको टू रुपीज़ के चार्जेस कटेंगे, जो कि रिफंडेबल है। ऑफकोर्स टू डेज लगेंगे बट वो रिफंडेबल है, और बट उसके सामने आपको वर्थ इट है। और भी गेम्स आप क्लेम कर पाओगे एक महीने के अंदर अंदर, आप आराम से पाँच छः गेम क्लेम कर पाओगे, और साथ ही साथ बहुत ही फ्री इन गेम कंटेंट भी आप क्लेम कर पाओगे। तो एक बोल सकते हो वर्थ इट डील है, ज़्यादा कुछ नहीं, आपको अल्टरनेट आईडीज़ बनाते रहना है, आपको किसी न किसी आईडी में आपको अमेजॉन प्राइम गेम मिल जाएगा। नॉर्मल आपका जो अगर अमेजॉन प्राइम पहले से है वही वही सेम आईडी इसमें चलती है Amazon Prime Gaming में भी। सिंपली अब आपको ज़्यादा कोई कॉम्प्लेक्स प्रोसीजर नहीं है, बस अमेजॉन जैसे आप आ गए gaming dot Amazon dot com पे, वहाँ पे आने के बाद आपको सिंपल सर्च कर लेना है Football Manager 2023। आप देख सकते हैं यहाँ पे आ गया, we found one result Football Manager 2023 में उसका पेज खोल लेना है। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा आपको गेट गेम करके, गेट गेम पे क्लिक करना है। गेट गेम के गेट गेम पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिंक अकाउंट है, लिंक अकाउंट पे आपको क्लिक कर लेना है। थोड़ा सा प्रोसेसिंग वेट कर लेते हैं। तो ये एपिक गेम्स में लोड कर रहा है, तो मेरा एपिक गेम्स ऑलरेडी लिंक्ड है इसके साथ, अगर नहीं होगा तो मैं लिंक कर देता हूँ, नहीं है शायद।
One eternity later.
देख सकते हैं मेरा एपिक गेम्स का अकाउंट जो है प्राइम GAMING के साथ लिंक हो गया है और यहाँ बस फाइनली मेरा गेम क्लेम हो गया। एक बार हम लोग चेक भी कर लेते हैं इस चीज़ को। आपको कुछ नहीं, आपका एपिक गेम्स का लाइब्रेरी आपको उस वहाँ पे जाके चेक कर लेना। अगर आपके पास एपिक गेम्स नहीं है तो सिंपली आपको same Epic Games dot com करके सर्च कर लेना है और वहाँ से आप एपिक गेम का लॉन्च लॉन्चर जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। एक बार एपिक गेम चालू होने देते हैं और वहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि मेरे लाइब्रेरी में आई है कि नहीं आई है। और आप देख सकते हैं कलेक्टेड ऑन दिखा रहा है और ये यहाँ पे मेरा एपिक गेम्स का अकाउंट नेम भी आ गया है, बट वो आपको ब्लर दिख रहा होगा। बट यहाँ पे मेरा एपिक गेम्स का नेम और यहाँ पे मेरा जो अकाउंट जिससे लिंक हुआ है वो भी ये चीज़ें आपको ब्लर दिख रही होंगी, बट यहाँ पे वो शो कर रहा है, आपका भी सेम यहाँ पे शो करेगा। यहाँ देख सकते हैं एपिक गेम्स खुल चुका है। एक बार एपिक गेम्स पूरी तरह से स्टार्ट हो जाए उसके बाद मैं आपको चेक करके बता देता हूँ कि ये मेरी गेम लाइब्रेरी में आया कि नहीं आया।
Many, many minutes later.
तो यहाँ फाइनली एपिक गेम्स लोड हो चुका है आफ्टर ए डेकेड और यहाँ पे लाइब्रेरी में जाके सर्च कर लेते हैं। लाइब्रेरी में आपको जो गेम का एग्जैक्ट नेम है वो यहाँ पे टाइप इन कर देना है। ये इंस्टॉल, अच्छा सर ऑलरेडी मैंने सर्च किया हुआ था इसीलिए यहाँ पे बस दो ही गेम दिखा रहा। आप देख सकते हैं Football Manager 2023 आ चुका है। आप देख सकते हैं यहाँ Football Manager 2023 यहाँ पे मेरे लाइब्रेरी में क्लेम हो चुका है। तो सेम प्रोसीजर आपको भी यही यही एग्जैक्ट प्रोसीजर आपको रिपीट करना है और आपके पास भी Football Manager 2023 आ जाएगा। और आपके पास सिर्फ अराउंड टेन डेज़ है, तो आप जितनी जल्दी हो सके ये गेम को क्लेम कर लीजिए और आपको एकदम फीफा वाली फील आएगी इस गेम से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लेकिन हाँ, ये वीडियो ख़त्म हो उससे पहले मैं आपको फिर से एक रिमाइंडर देना चाहूँगा कि आप इस चैनल को subscribe कर दें for regular gaming content and free game contents also. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then see you, tata, bye bye.